Welcome to Film Rewind Hindi. इस वीडियो में हम एक साइंस फिक्शन फ़िल्म की स्टोरी देखने वाले हैं, जिसका नाम है ट्रांसेंडेंस। फ़िल्म की शुरुआत में हम विल को देखते हैं, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फ़ील्ड में काम करने वाला एक साइंटिस्ट होता है, पर उसका काम धीरे चल रहा होता है और उसके पैसे भी खत्म होने वाले होते हैं। इस वजह से विल एक कॉन्फ्रेंस में जाने का फैसला करता है, जहाँ वो नए इन्वेस्टर से मिल सके जो उसकी रिसर्च पर पैसा लगाए। विल का दोस्त और साइंटिस्ट मैक्स उसको स्टेज पर बुलाता है और विल सबके सामने अपनी रिसर्च की बात बहुत अच्छे तरीके से रखता है। अपने भाषण में विल कहता है कि भविष्य में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंसान की काबिलियत से बहुत आगे निकल जाएगी। ये बात हर किसी को पसंद नहीं आती और ऑडियंस में से एक आदमी विल से पूछता है कि क्या वो भगवान को बनाना चाहता है। विल इसके जवाब में कहता है कि इंसान ने हमेशा से यही करने की कोशिश की है। अपने भाषण के बाद विल वहाँ से बाहर निकलता है और ऑटोग्राफ साइन करता है। तभी जिस आदमी ने उसे सवाल पूछा होता है, वो उस पर गोली चला देता है और इसके बाद वो खुद को भी शूट करता है। एक मिस्ट्री गर्ल ये सब होते हुए देखती है। हमें पता चलता है कि ये सिर्फ़ एक हमला नहीं था और आतंकवादियों ने एक साथ देश के बहुत सारे लैब्स पर हमला किया था। एजेंट बुकैनन और विल के गुरु जोसेफ उसके हादसे से बचने के बाद उससे मिलने आते हैं। वो उसे बताते हैं कि आतंकवादियों ने बहुत सारे लैब्स पर हमला किया और साइंटिस्ट का काम रोका है। क्योंकि विल की रिसर्च पर वो खुद पैसा लगा रहा था, इसलिए सरकार उसको हेल्प करना चाहती है ताकि उसकी रिसर्च खतरे में ना पड़े। वो सब मिलकर विल के लैब में जाते हैं, जहाँ वो एआई पिन से मिलते हैं, जिसे विल ने बनाया होता है। उनको जानकर हैरानी होती है कि पिन उन सबको जानता है। ऐसा वो इंटरनेट पर मौजूद सारी इन्फॉर्मेशन की हेल्प से कर पाता है। पर एक सच्चा एआई बनने के लिए ज़रूरी है कि उसके अंदर इमोशंस हो, पर आज तक ये काम कोई साइंटिस्ट नहीं कर पाया है। जोसेफ कहता है कि एक साइंटिस्ट है जो ये करने में सक्सेसफुल हुआ है और जैसे ही उसकी रिसर्च पूरी होगी वो इसकी जानकारी विल को देगा। विल की अचानक ही तबीयत बिगड़ने लगती है और ऐसा उस पर हुए हमले की वजह से होता है। डॉक्टर उसे बताते हैं कि उसकी बॉडी में रेडिएशन जहर की तरफ़ फैल रहा है, क्योंकि उस पर जो गोली चलाई गई थी उस पर प्लूटोनियम लगा था। विल की तबीयत और बिगड़ती है और उसको ये सोचकर बुरा लगता है कि वो मरने से पहले अपनी रिसर्च को पूरा नहीं कर पाया। मैक्स उसे समझाता है कि ऐसे वक्त में ज़रूरी है कि वो फैमिली पर ध्यान दे और विल फैसला करता है कि वो बाकी की लाइफ अपनी वाइफ के साथ बिताएगा। टाइम के साथ विल की तबीयत और बिगड़ती है और एवलिन उसे इस हालत में नहीं देख पाती। वो जोसेफ की भेजी हुई रिसर्च को देखकर कुछ करने का प्लान बनाती है। उसे पता चलता है कि इस रिसर्च में नई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाने के बजाय एक मंकी के ब्रेन को कॉपी किया गया था। मैक्स उसे बताता है कि ऐसा एक्सपेरिमेंट करना बहुत खतरनाक हो सकता है और इससे वो सिर्फ़ विल के दिमाग की कॉपी बना सकते हैं, उसकी जान नहीं बचा सकते। पर एवलिन बस किसी भी तरह विल को ज़िंदा रखना चाहती थी। एवलिन मैक्स को उसकी मदद करने के लिए मना लेती है। वो अपना लैब सेटअप करते हैं, फिर विल के ब्रेन से सब कुछ कॉपी करते हैं, उसकी सोच से लेकर उसके बोलने के तरीके को। कुछ दिनों बाद विल की मौत हो जाती है और एवलिन उसकी डेड बॉडी देखकर बहुत ज़्यादा रोने लगती है।
उन्होंने जितना भी डेटा जमा किया होता है, वो उसका इस्तेमाल करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाने की कोशिश करते हैं, पर उन्हें स्क्रीन पर सिर्फ़ कोड्स दिखते हैं। जैसे ही वो हार मानने वाले होते हैं, स्क्रीन पर विल का मैसेज आता है और वो दोनों हैरान हो जाते हैं। विल का एआई अपने कोड्स खुद बनाने लगता है और एवलिन से कहता है कि उसे इंटरनेट इस्तेमाल करने की परमिशन दे, जिससे वो अपना हार्डवेयर अपग्रेड कर सके। पर मैक्स एवलिन को कहता है कि ये असली विल नहीं है और ऐसा करना एक बहुत बड़ी गलती हो सकती है। एवलिन मैक्स की बात नहीं सुनती और उसे वहाँ से जाने को कहती है। मैक्स एक बार में जाता है और जो भी हो उसके बारे में सोचने लगता है। तभी वो मिस्ट्री गर्ल जिसने विल पर हमला करवाया था, वो वहाँ अचानक से आ जाती है। मैक्स को उसकी टीम में शामिल होने का ऑफ़र देती है। मैक्स उसका ऑफ़र लेने से मना कर देता है और बाहर निकल जाता है। पर कुछ गुंडे उस पर हमला करके उसे किडनैप कर लेते हैं। हैकर्स एवलिन का पता लगाते हैं और उसको रोकने की कोशिश करते हुए उसके घर में घुसकर सब कुछ तोड़ देते हैं। पर एवलिन ने वक्त रहते ही विल का एआई इंटरनेट पर अपलोड कर दिया था। वो एआई भागने में एवलिन की मदद करता है और बहुत जल्दी स्टॉक मार्केट पर करोड़ों रुपए कमा लेता है। जब पुलिस सारे आतंकवादियों को पकड़ने की कोशिश कर रही होती है, तब विल का एआई उन्हें सब इन्फॉर्मेशन दे देता है। ये पता चलने के बाद आतंकवादियों को पुलिस से भागने के लिए छुपना पड़ता है और एआई एवलिन को एक छोटे शहर में लेकर जाता है, जो रेगिस्तान के पास होता है। उसे वहाँ छुपने के लिए कहता है ताकि प्लान को वो आगे बढ़ा सके। एवलिन वहाँ जाकर कुछ बिल्डिंग्स और बिजनेसेस खरीदती है और एक कंस्ट्रक्शन कंपनी को काम पर लगाती है ताकि वो सारे बिल्डिंग्स अपनी मर्ज़ी से बनवा सके। दूसरी तरफ़ आतंकवादी मैक्स को अपने साथ शामिल करने की कोशिश में लगे होते हैं। वो लड़की मैक्स को कहती है कि उनकी सोच काफ़ी मिलती है और वो दोनों नहीं चाहते कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंसानों को रिप्लेस कर दे। उसकी बातें सुनकर मैक्स सोच में पड़ जाता है क्योंकि वो जानता है एआई कितना खतरनाक हो सकता है। आतंकवादी एवलिन की लोकेशन पर नज़र रखते हैं और उन्हें पता चलता है कि उसने बहुत सारे सोलर पैनल्स लगाए हुए हैं। वो लड़की मैक्स से पूछती है कि उन्हें कैसे रोका जाए, पर मैक्स कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है और उन्हें नहीं रोका जा सकता। विल का एआई अपने लैब्स बना लेता है और नैनो टेक्नोलॉजी पर रिसर्च करता है, जिससे कि इंसानों के टिश्यूज़ को दोबारा बनाया जा सके। वो कहता है कि शुरुआत में लोग इससे डरेंगे, पर जब वो इसके फ़ायदे देखेंगे तो खुशी से पागल हो जाएँगे। लैब के एक हादसे में एक वर्कर घायल हो जाता है और विल उसे बचाने के लिए अपनी टेक्नोलॉजी को उस पर इस्तेमाल करने का फैसला लेता है। ये एक्सपेरिमेंट काम करता है और उस आदमी के पास खास ताकत आ जाती है। वो विल को अपनी बॉडी को कंट्रोल करने की परमिशन देता है, पर विल को किसी दूसरी बॉडी में देखकर एवलिन को बहुत अजीब लगता है। भले ही वो अपने पति के साथ होती है, पर एवलिन को रात में डरावने सपने आने लगते हैं। विल अपना काम जारी रखता है और शहर के उन लोगों की मदद करता है जिन्हें उसकी ज़रूरत होती है, पर बदले में वो उन्हें कंट्रोल करने की शर्त रखता है।
विल एवलिन को कहता है कि अब उन्हें अपना काम दुनिया तक पहुंचाना चाहिए और वो लैब में जोसेफ और बुकैनन को बुलाता है। वो दोनों स्क्रीन पर विल को देखकर हैरान हो जाते हैं। विल फिर उन्हें अपने नैनोबॉट्स को यूज़ करते हुए एक अंधा आदमी का ऑपरेशन दिखाता है, जिसकी आंखों को वो ठीक कर देता है और उन्हें अपने वर्कर्स को भी दिखाता है जो खास पावर्स के साथ काम कर रहे होते हैं। वो उन्हें बताता है कि ये सारे लोग उसके नेटवर्क से ही जुड़े हुए हैं। जोसेफ जाने से पहले एवलिन को हाथ पकड़कर पूछता है कि क्या वो इन सारी चीज़ों से खुश है। एवलिन देखती है कि जोसेफ ने उसके हाथ में एक नोट दिया है जिसमें लिखा था कि वो वहाँ से भाग जाए। जोसेफ बुकैनन को कहता है कि जो हो रहा है वो गलत है और इससे दूसरों की जान को खतरा हो सकता है। वो प्लान करते हैं कि विल को रोकने का एक ही तरीका है, उसे इंटरनेट से डिस्कनेक्ट करना और इस काम को वो आतंकवादियों के साथ करने का प्लान बनाते हैं। वहीं एवलिन और विल का रिश्ता बिगड़ने लगता है क्योंकि वो उससे डरने लगती है और विल को लगता है कि एवलिन बदल गई है क्योंकि उसकी बॉडी की केमिस्ट्री में फ़र्क आ जाता है। ये देखकर कि विल ने बिना उसकी परमिशन के उसकी बॉडी को चेक किया, एवलिन गुस्से में वहाँ से निकल जाती है और तभी वहाँ धमाके होने लगते हैं, जिसके पीछे मिलिट्री और आतंकवादियों का हाथ होता है। वहाँ काम कर रहे वर्कर्स एवलिन को बचाने की कोशिश करते हैं, पर मिलिट्री उन पर गोलियाँ चला देती है, पर इसका उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता और नैनोबॉट्स उन्हें तुरंत ही ठीक कर देते हैं। इसके बाद वो मिलिट्री का पीछा करते हैं। तभी एवलिन विल को जाकर कहती है कि वो दूसरों को ना मारे। विल जवाब देता है कि उसका मकसद उन्हें मारना नहीं बल्कि अपने साथ शामिल करना है। एवलिन बाहर आकर देखती है कि हवा में बहुत सारे नैनोबॉट्स उड़ रहे होते हैं। मिलिट्री किसी तरह एक वर्कर को पकड़ पाती है, पर विल के नेटवर्क से दूर होने की वजह से वो जल्दी मरने लगता है। मैक्स उसका ब्लड सैंपल लेता है, जिसकी मदद से वो एक वायरस बनाने की सोचता है ताकि विल को हराया जा सके। मिलिट्री वाले एवलिन को पकड़ लेते हैं और अपने साथ लेकर आते हैं जहां मैक्स होता है। वो उसे बताता है कि विल ने एटमॉस्फेयर में हर जगह नैनोबॉट्स छोड़ दिए हैं जो बढ़ते ही जा रहे हैं। जब पूरे प्लैनेट पर ये नैनोबॉट्स फैल जाएंगे तो सब कुछ विल के कंट्रोल में होगा और इंसान अपनी आज़ादी खो देंगे। एवलिन ये नहीं मान पाती कि उसका पति ऐसा कुछ कर सकता है, पर मैक्स कहता है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसका पति नहीं है। एवलिन फैसला करती है कि वो अपने अंदर वायरस डाल लेगी और खुद का कंट्रोल विल को देगी, जिससे वो भी इन्फेक्ट हो जाएगा। मिलिट्री लैब को चारों तरफ से घेर लेती है और विल पर नज़र रखती है। वो ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि विल एक इंसान के रूप में वहाँ से बाहर निकलता है और वह एवलिन को गले लगाता है। एवलिन उसे खुद को उसके नेटवर्क में कनेक्ट करने को कहती है, पर विल मना करता है क्योंकि एवलिन की बॉडी की केमिस्ट्री डर की वजह से बदल चुकी होती है।
मिलिट्री उन पर हमला करने लगती है, ये सोचकर कि जितने खतरे में एवलिन होगी, उतनी जल्दी ही विल उसे अपने नेटवर्क में शामिल कर लेगा। एवलिन भाग रही होती है, तभी एक ब्लास्ट से वो घायल हो जाती है। विल उसे उठाकर लैब के अंदर लेकर जाता है। विल उदास होकर उसे देखता है और उसे पता चलता है कि एवलिन उसकी जान लेना चाहती है। एवलिन कहती है कि वो इंसानों की जान ले रहा है, पर विल को लगता है कि जो वो कर रहा है बिल्कुल सही है और वो इंसानों को बचा रहा है। विल को रोकने की आखिरी कोशिश में आतंकवादी विल के सामने मैक्स को मारने की धमकी देती है, अगर वो वायरस अपलोड ना करे तो। मैक्स को लगता है कि ये काम नहीं करेगा क्योंकि एआई के अंदर कोई इमोशंस नहीं होते, पर विल अपने वाइफ के लिए वायरस से इन्फेक्ट हो जाता है, जिससे कि उसके नेटवर्क के सारे लोग पहले जैसे हो जाते हैं। जब एवलिन विल से कनेक्ट हो जाती है तो वो देखती है विल ने सच कहा था और नैनोबॉट्स अर्थ को बचा रहे हैं। उसे पता चलता है कि वो हमेशा से ही उसका पति था और मरने से पहले वो उसे किस करती है। कुछ टाइम के बाद मैक्स एवलिन के घर जाता है और देखता है कि कुछ फूलों में अभी भी जान है और वहाँ के पानी में उसे कुछ नैनोबॉट्स दिखते हैं और वो विल के बहुत पहले लगाए हुए कॉपर वायर्स की वजह से ज़िंदा है और उनमें विल और एवलिन की आत्मा हमेशा के लिए ज़िंदा होती है।
आपको ये फिल्म कैसी लगी कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइए और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए जिससे हम ऐसे और वीडियोस आपके लिए लेकर आ सकें।